Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रहे हैं राइट now, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, उनके दिल की बात जो वो आपसे नहीं कह पा रहे हैं। टाइमलेस रीडिंग है, जब आप इसे देख रहे होंगे तभी से आपसे रेजोनेट होगी। जनरल रीडिंग है, जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट हो उतने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। एनर्जी मैच करती है तो एनर्जी को क्लेम करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में जय siyaram लिख सकते हैं। सो, लेके प्रभु का नाम, जय siyaram। First card we have my other soul. So आपके जो पर्सन है ये ऑलरेडी आपको अपना मान चुके हैं, आपको अपना चुके हैं, इनकी सोल ने आपको एक्सेप्ट कर लिया है और इनकी सोल आपकी सोल से कनेक्ट हो चुकी है। सो, ये आपको ऑलरेडी अपना अदर हाफ मानते हैं, as a husband as a wife ये आपको व्यू करते हैं। नो मैटर ये मैरिड है, इवन इनके बच्चे भी हैं तो भी। ओके, यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी पे मेरा ध्यान गया जो कि है जेलसी एंड सस्पिशन। आपके पर्सन एक नंबर के जल कुकड़े हैं, मतलब दिखाते ऐसे इनके, आप देखना अगर आप किसी और से बात कर रहे हैं इनके अलावा अगर आप किसी और से कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे तो लिटरली इनके फेस पे वो दिखेगा नहीं, लेकिन अंदर ही अंदर इनकी बहुत भयंकर तरीके से जलती हैं आँखें, बट ये दिखाते नहीं हैं, मतलब शो नहीं होने देंगे आपको कि अंदर से कितने जल रहे हैं, लेकिन इनको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता आपका इनके अलावा किसी और से कनेक्ट होना। I lost myself in you, इन्होंने खुद को आप में खो दिया है। कहने का मतलब यह है ये टोटली सरेंडर कर चुके हैं खुद को आपके आगे। देखिए ये इनके दिल में है, ये बातें इनके दिल में हैं और ये इन्होंने आपसे ये कही नहीं है और ना ही ये आपको जता पाते हैं, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं डीप डाउन ये खुद को मतलब आपका मान चुके हैं और आपको भी अपना मान चुके हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जेलेसी के कारण से मुझे एक हक भी दिखा है, जैसे लिटरली ये आपका आपके ऊपर अपना हक मानते हैं। नेक्स्ट है I may have told you to go, I may have walked away, but this is not what I want. हो सकता है इन्होंने खुद ने ही ऐसा कहा था पास्ट में कि भाई चले जाओ, मुझे अभी ज़रूरत नहीं है तुम्हारी या इस कनेक्शन की, मुझे ये कनेक्शन कंटिन्यू नहीं करना है, या फिर इन्होंने मूव ऑन कर लिया था या ये छोड़ के चले गए थे बीच राह में आपको, बट इन रियलिटी ये दिल से कभी ऐसा नहीं चाहते थे। सो, ये आपसे कहना चाहते हैं कि इन्होंने पास्ट में कोई ऐसा डिसीजन लिया जिसकी वजह से आप दोनों के बीच गैप आया, तो वो इनका दिल से कोई डिसीजन नहीं था, ये नहीं चाहते हुए भी उनको वो करना पड़ा, मे बी सिचुएशन की डिमांड थी। सो, आपके पर्सन कभी नहीं चाहते आपको खुद से दूर करना। Promise a permanent connection and bliss, ये दोनों मैसेज क्लियरली बता रहे हैं कि आपके पर्सन की लाइफ में अगर सुकून कहीं इनको दिखता है तो वो है आपकी तरफ, आप लिटरली इनका सुकून हैं। ये इस कनेक्शन को परमानेंट करना चाहते हैं, ये लॉन्ग लाइफ आपसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं, नो मैटर फिर ये आपको कमिट करते हैं या नहीं, लेकिन हाँ ये हमेशा आपसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं और ये आपसे कनेक्टेड फील भी करते हैं। इनको लगता है कि चाहे आप एक दूसरे के साथ हो या ना हो, लेकिन हमेशा आप कनेक्टेड रहेंगे, नो मैटर आप कहाँ हैं, ये कहाँ हैं, ये आपके रहेंगे और आप इनके। कुछ और मैसेजेस देखते हैं। यहाँ पर सेकंड चक्रा है, ये बताता है कि आपके पर्सन आपको लेके बहुत बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं। जब ये आपके टूवर्ड्स आते हैं या आपको देखते हैं तो ऑटोमेटिकली हाई वाइब्रेशन में आ जाते हैं। आपको लेके बहुत ही कॉन्फिडेंट है, आपको देख के ये इंस्पायर भी होते हैं। इनके अंदर एक अलग तरीके का कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ, मुझे ये मैसेज ऐसा लग रहा है जैसे ये खुद को बहुत लकी फील करते हैं कि आपने इनको चूज़ किया। हो सकता है आपके पास और भी ऑप्शंस थे, आपने सभी ऑप्शंस को साइड में रख के इनको चूज़ किया। हो सकता है बाकी लोग क्रेव करते हैं आपके अटेंशन के लिए, बट आपने अटेंशन इनको दी, दैट्स वाई ये खुद को बहुत ज़्यादा, इनके अंदर एक मतलब बहुत प्राउड फील करते हैं खुद पे। कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड मुझे बता रहा है इनका कार्मिक के साथ कोई जो भी कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी पेंडिंग है, अ, अभी, अ, वो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। सो ये चाहते हैं कि आप पेशेंस रखें, आप वेट करें इनका, जब तक वो कॉन्ट्रैक्ट इनका ख़त्म नहीं होता तब तक आप पेशेंस रखिए, पेशेंटली वेट कीजिए इनका। ये नहीं चाहते कि आप मूव ऑन करें और ये वहाँ बिल्कुल खुश नहीं है। इनका सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट है उन लोगों के साथ, कर्मा है। एनवी एंड हॉस्टिलिटीज़ का कार्ड एकदम से क्लियर <laughs> मेरे को इंडिकेट कर रहा है कि आपके पर्सन आपको लेके पॉजिटिव नहीं, ओवर पॉजिटिव हैं। और अगर नौबत आई, अगर ऐसा समझिए ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई जहाँ पर इनको आपको खोना पड़ रहा है किसी स्पेसिफिक पर्सन की वजह से, तो लिटरली उस पर्सन के अगेंस्ट खड़े हो जाएँगे एक सॉर्ड लेके। मतलब ये ऐसा एक्शन या ऐसा स्टैंड ले सकते हैं आपके लिए जो शायद इन्होंने भी नहीं सोचा है। सडन इनकी तरफ से कोई ऐसा एक्शन हो सकता है क्योंकि ये आपको खोना नहीं चाहते। ये बहुत जेलस, बहुत देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपके पर्सन बिल्कुल शेयर नहीं कर सकते आपको, एक परसेंट भी किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते। नो मैटर ये ऊपर से कितना कूल बन के आपको दिखाते हैं। मुझे लिटरली हनी सिंह जी का एक सॉन्ग है, उसकी लाइन से याद आ गई, मैं तेरे उत्ते जिंद वार दूँ आ, कोई आया साडे विच मैं मार दूंगा। तो मतलब ये आप पर जिंद वारते हैं अपनी, और कोई अगर आप दोनों के बीच में आया तो लिटरली ये उनको किल कर देंगे। हम्म ओके, यहाँ पर है डिवाइन विल. देखिए, हो सकता है आ, मेरे व्यूवर्स आपका ट्रस्ट कहीं ना कहीं इस रिश्ते से या अपने पर्सन से उठ रहा है। तो यूनिवर्स का ये कहना है कि आप उन पर विश्वास रखिए, यूनिवर्स के लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, वो सब कुछ करेंगे जो आप चाहते हैं। Graceful surrender, admit and confess. आपके पर्सन अपनी फीलिंग्स आपके साथ कन्फेस करना चाहते हैं, बट बी विजिलेंट का कार्ड मुझे ये बताता है कि आपको फिर भी अवेयर रहना होगा। आपको अगर आपके पर्सन आपके टुवर्ड्स आते हैं तो मैं तो ये कहूँगी कि बोलिए कम, सुनिए ज़्यादा, ठीक है। ये आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, आराम से इनकी बातें सुनिए, आपको पता लग जाएगा कि ये कितने पानी में है, कितना इनकी बातों में ट्रुथ है, ठीक है। और यहाँ पर रिवॉर्ड गॉड सेंट का कार्ड ये बताता है कि आपको यूनिवर्स कुछ रिवॉर्ड देना चाहते हैं, क्योंकि आपने इस कनेक्शन में बहुत कुछ इन्वेस्ट किया। अब यूनिवर्स आपको रिवॉर्ड देना चाहते हैं। हो सकता है कि आपके पर्सन के ही थ्रू आपको कमिटमेंट मिले या आप जो भी चाहते हैं इस कनेक्शन में वो आपको मिले, क्योंकि आपका पेशेंस, आपके आपके ट्रू इंटेंशंस, आपने जो जो इन्वेस्ट किए इस कनेक्शन में एनर्जी, भले ही आपके पर्सन उससे वाकिफ़ ना हो, लेकिन यूनिवर्स को तो पता है ना। ओके, अभी हम देखते हैं आपके पर्सन और क्या कहना चाहते हैं आपसे टैरो के थ्रू। इन्हीं की लैंग्वेज में ट्राई करते हैं। सो मैच्योरिटी के साथ मैसेज पिक कीजिएगा, नो मैटर आप लड़का हैं लड़की, देख लीजिएगा उस हिसाब से। ओके, सो ऐसा कहना चाहते हैं कि जग घूमे थारे जैसा ना कोई, आपके जितना ब्यूटीफुल, आपके जितना केयरिंग, आपके जितना मतलब एक प्योर हार्टेड पर्सन जिसके पास सब कुछ है, जिसके पास नॉलेज है, जो यूनिवर्स से कनेक्टेड है, जिसके पास पावर्स हैं, हिडन पावर्स हैं। इस इंसान ने बहुत से ऑप्शन ट्राई किए हैं। ऐसा नहीं है कि आप इनकी लाइफ में पहले इंसान हो, नहीं, आपसे पहले भी इनकी लाइफ में और भी आए हैं, लेकिन वो जैसे ऑर्डिनरी थे। आप ऐसे हो जिसको भुलाया नहीं जा सकता, भुलाया क्या, जिससे मूव ऑन नहीं किया जा सकता। आपके पास सब कुछ है, आपके पास नॉलेज, ब्यूटी विद ब्रेन का कंसेप्ट हो आप, टोटली एक पैकेज हो जिसमें सब कुछ है, जिसमें मतलब ब्यूटी, केयरिंग नेचर भी है, अनकंडीशनल लव आपके पास है लोगों को देने के लिए, आप खूबसूरत हैं, आपका फिजिकल अपीयरेंस है, मतलब अब मैं बोलूँगी तो फिर आप ज़्यादा बोलूँगी तो बोलोगे कि मैम ज़्यादा बोलती हैं, <laughs> शुगर कोटिंग लगेगा, तो मैं इतना ही कहूँगी। लेकिन हाँ, आप डिवाइन का दिया हुआ गिफ्ट है इनके लिए। ये लिटरली आपसे कहना चाहते हैं कि भगवान ने मेरी लाइफ में आपको भेजा है और आपके जैसा इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। कोई इंसान इतना डीप लव कैसे कर सकता है किसी से, आपने इनको किया है।
पास्ट में अगर इन्होंने मूव ऑन किया तो पहली बात तो ये ये लिटरली घबरा गए थे। इनको ट्रस्ट इश्यूज़ हो गए थे क्योंकि इनको विश्वास नहीं हुआ कि ऐसे भी इंसान होते हैं, कोई इतना ट्रू लव कैसे कर सकता है। सो इनको थोड़ा स्टार्टिंग में फेक लगा, बट ये इंटेंस लव आज भी इनको फील होता है। नो मैटर आप दोनों के बीच डिस्टेंस आए हुए महीने हो गए हों चाहे साल हो गए हों, ये आज भी आपको फील कर पाते हैं अपने पास। सो कहीं ना कहीं इनको भी फील होता है कि ये एक सोल का कनेक्शन है, ये बहुत डीप कनेक्शन है और भगवान ने आप दोनों को मिलाया है। ओके, अभी देखते हैं सॉन्ग क्या डेडिकेट करना चाहते हैं आपके पर्सन आपको। सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं, क्या हुआ तेरा वादा वो कसम वो इरादा। सो हो सकता है आ, आपने बहुत सी कस्में खाई थी एक साथ, लेकिन अभी आप ध्यान नहीं दे रहे हो भाई। इनका ऐसा लगता है जैसे थर्ड पर्सन अभी आपके आपकी तरफ से आ रहा है, तभी इतने जेलसी के कार्ड आ रहे थे। सो, बहुत ब्यूटीफुल सॉन्ग है। इनको ऐसा लगता है कि आप धीरे धीरे इनको भूलते जा रहे हो, मे बी आपका ध्यान कहीं और भटक रहा है। सो ये चाहते हैं कि आप अपना ध्यान वहाँ से हटा के इनके ऊपर लगाएं। बहुत ब्यूटीफुल सॉन्ग है, सुनिएगा ज़रूर। सो गाइस, ये कुछ बातें थी जो आपकी पर्सन आपसे कहना चाहते हैं। सो ये थी छोटी सी रीडिंग, होप आपसे रेजोनेट की है। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें। जय siyaram.